हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ बढ़िया होंगे आप लोग। So guys, welcome back to my YouTube channel mission engineering and technology. So guys, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं creo ट्यूटोरियल, ठीक है। इसमें बहुत सारे ट्यूटोरियल हम देखेंगे। जैसे कि पहला आज का जो सेशन होगा आपका, पहला जो पार्ट होगा आपका, वो होगा इंट्रोडक्शन, है ना। Creo शीट कैसे ओपन करें, Basic ड्राइंग कैसे बनाएं, प्लेन कैसे सेलेक्ट करें, ये सारा कुछ आज हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले करना क्या है, आपको सॉफ्टवेयर देख लीजिए, आपको creo पैरामीटर, ठीक है, पैरामेट्रिक, इस पर आपको क्लिक कर लेना। गाइज हम जो यूज़ कर रहे हैं अभी वो creo 6.0 यूज़ कर रहे हैं, जो 8.0 भी यूज़ कर रहा होगा वो यूज़ कर सकती है, क्योंकि ज़्यादा चेंजेस है नहीं, Basic थोड़ी बहुत चेंजेस होती है। तो डबल क्लिक या राइट क्लिक करके आप इस सॉफ्टवेयर को ओपन कर लीजिए आप, ठीक है। ये सॉफ्टवेयर आपका ओपन हो रहा है। तो भाई इस तरह आपको कुछ वेलकम पेज आपके ओपन होंगे। सबसे पहले क्या कर देना है, यहाँ पे नो स्टार्ट वर्किंग और ये जो एक्सप्लोर creo है इस पेज को कैंसिल कर दो, इस वेलकम पेज को जो परमानेंट रीडायरेक्ट है इस पेज को भी कैंसिल कर दो और इसे मैक्सिमाइज कर लेते हैं, ठीक है। अब देखना है कि कैसे हम अपनी ड्राइंग बनाते हैं, है ना। अभी सॉफ्टवेयर ओपन ही किया है, मुझे कोई भी छोटी या बड़ी कोई भी ड्राइंग बनानी है, सबसे पहला स्टेप क्या होगा, मुझे क्या करनी चाहिए सबसे पहले, है ना। तो सबसे पहले हमें वर्क बेंच सिलेक्ट करने पड़ते हैं, क्योंकि हर एक सॉफ्टवेयर में बहुत सारे वर्क किए जाते हैं, है ना, तो वो सिलेक्ट करने पड़ते हैं। जैसे कि यहाँ पे न्यू पे क्लिक कीजिए, न्यू पे क्लिक करते ही आपको दिखाई देगा यहाँ पे layout, sketch, part, assembly, manufacturing, drawing, form, बहुत सारे मिलेंगे आपको, है ना, सॉलिड, शीट मेटल। तो आप किस टाइप के वर्क करने जा रहे हैं, आप सॉलिड मॉडलिंग कर रहे हो, शीट मेटल कर रहे हो, या असेंबली करने जा रहे हो, या मैन्युफैक्चरिंग करने, क्या करने जा रहे हो आप, तो पहले आपको डिसाइड करने होंगे। सपोज़ मुझे एक छोटा पार्ट्स डिज़ाइन करना है, है ना, मुझे सॉलिड कंपोनेंट्स डिज़ाइन करनी है, तो वो डिज़ाइन करने के लिए आपको कहाँ जाने होंगे, पार्ट में जाने होंगे, है ना। अब एक चीज़ देख लीजिए ज़रा, यहाँ पे कोई भी थ्री डी पार्ट्स जब आप बनाते हो तो उसके लिए टू डी सबसे पहले स्केच बनानी पड़ती है, ठीक है, तभी आप टू डी को थ्री डी में कन्वर्ट करते हो। बट यहाँ पे क्या देख सकते हो, पार्ट अलग और स्केच अलग दिया हुआ है, दोनों अलग वर्क बेंच है। तो जब आप सॉफ्टवेयर स्टार्ट करते हो तो टू डी के सारे टूल्स एक जगह आपको यहाँ पे दिए हुए हैं स्केच में। क्या कर सकते हो, इसे ओपन करके एक बार देखो, यहाँ पे सारे के सारे टू डी के टूल्स दिए हुए हैं, आप थ्री डी के एक भी टूल्स आपको नहीं मिलेंगे, ठीक है। Centre line, point, arc, circle, rectangle, सारे टूल्स क्या हैं, टू डी के हैं। तो आप टू डी यहाँ पे बना सकते हो, ड्राफ्टिंग टाइप का वर्क कर सकते हो, सब कुछ जो भी Basic आपको टू डी बनाने हैं कर सकते हो। लेकिन आपको क्या करने हैं, थ्री डी पार्ट्स बनाने हैं, तो क्या यहाँ पे जाना सही रहेगा या आप डायरेक्ट न्यू पे जाइए आप और पार्ट पे जा सकते हो, तो कोई इशू नहीं है। आप, आपको स्केच पे जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, सीधा आप न्यू पे जाओ और पार्ट डायरेक्ट ओपन करो आप, ठीक है। और जो भी फाइल का नेम देना है अपने में यहाँ पे डाल दो और ओके कर दो।
ठीक है, मैंने ओके कर दिया। ये देख सकते हो ये आपका क्या ओपन हो चुका है, पार्ट का वर्क बेंच ओपन हो चुका है। अब हम यहाँ पे थ्री डी मॉडल बना सकते हैं, सॉलिड कंपोनेंट्स बना सकते हैं, है ना। देख सकते हो एक्सट्रूड, रिवॉल्व, स्वीप, जहाँ पे इस तरह का आपको टूल्स दिए गए हैं, इसका मतलब होता है कि आप ये पार्ट डिज़ाइन में इंटर कर चुके हो, आप थ्री डी आप डिज़ाइन कर सकते हो। लेकिन एक चीज़ आपको पता है कि थ्री डी डिज़ाइन करने के लिए, थ्री डी पार्ट्स बनाने के लिए सबसे पहले टू डी की ज़रूरत होती है, क्योंकि थ्री डी में कन्वर्ट के लिए टू डी ही कन्वर्ट किया जाता है थ्री डी में, है ना। टू डी की सहायता से ही थ्री डी बन, बनती है। Without two D you can't create three D. तो सबसे पहले क्या देखना है कि ठीक है, अब टू डी मुझे बनानी है तो टू डी कैसे बनाएं, ठीक है ना। सपोज मुझे एक सिलेंड्रिकल शेप बनानी है तो उसके लिए क्या ज़रूरत पड़ेगी, सबसे पहले मुझे एक सर्कल की ज़रूरत पड़ेगी, फिर उसे एक्सट्रूड करूँगा, कुछ हाइट वैल्यूज डालूंगा, तब जाकर के वो क्या होगा, एक थ्री डी ऑब्जेक्ट बनेगा। तो सबसे पहले मेन मैटर क्या है यहाँ पे कि मैं एक प्लेन कैसे सेलेक्ट करूँ स्केच के लिए, ठीक है, मैं वो सर्कल कैसे बनाऊँ, ठीक है, वो देखना है। चलिए देख सकते हैं आप यहाँ पे आपके पास अवेलेबल तीन प्लेन है, वन टू थ्री, जो कि नेमिंग यहाँ पे दिए हुए हैं, राइट, टॉप एंड फ्रंट। देख सकते हो आप, आपको किस प्लेन पे काम करनी है आप काम कर सकते हो, ठीक है। सपोज मैं एक सर्कल टॉप पे बनाने जा रहा हूँ, तो इसके लिए क्या करने होंगे आपको, सबसे पहले स्केच पे क्लिक कीजिए, क्योंकि आपको स्केच के अंदर जाने हैं तो आपको क्या करना है, स्केच पे क्लिक करना है और प्लेन पे क्लिक करके स्केच पे यहाँ क्लिक कर लीजिए, ठीक है। जैसे ही जैसे ही आपने प्लेन पे क्लिक किया, अब देख सकते हो ये प्लेन तो सिलेक्ट हो चुका है, बट वो प्लेन जो है ना वो नॉर्मल टू व्यू नहीं है, सीधा नहीं है आपके पास, है ना। कोई भी चीज़ अगर एक सीट ले लिया जाए, एक आपको पेज दे दिया लिखने के लिए, जब तक आपके नॉर्मली नहीं, सीधा नहीं हो, कैसे लिखोगे, है, तिरछा पेज पे तो लिख नहीं पाओगे। सो यहाँ पे करना कुछ नहीं है, आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा स्केच व्यू। जिस व्यू को आपने सेलेक्ट किया है, जिस प्लेन को आपने सेलेक्ट किया है, वो प्लेन आपके पास अपीयर होने चाहिए। तो आपको कहाँ पे क्लिक करनी है, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन, यहाँ पे एक ऑप्शन देख सकते हो आप, क्या है, स्केच व्यू, यहाँ पे क्लिक कीजिए आप, आपका नॉर्मल टू व्यू, ये जो व्यू है ना, आप नॉर्मली आपके सामने आ चुका है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम टू डी स्केचेज यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। अब देखो कुछ देर पहले जो मैंने आपको स्केचेज दिखलाए थे, स्केच के जो टूल्स दिखलाए थे, वही सारी चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल है, है ना, क्योंकि थ्री डी तो टू डी की सहायता से ही बनती है, तो क्यों ना डायरेक्ट टू डी हम यहीं पे देख ले और उसको कन्वर्ट भी कर सकते हैं हम थ्री डी में सीधा यहाँ से। तो हम टू डी यहीं से हम कवर करते हैं, आप वहाँ से भी कर सकते हो, देख सकते हो, यहाँ से भी देख सकते हो, कोई इशू नहीं है। चलिए ठीक है, तो बेसिकली अभी कहाँ आ चुके हैं हम, टू डी में आ चुके हैं, कहाँ आ चुके हैं, स्केच में आ चुके हैं फिर से, है ना। चलिए, तो सबसे पहला ऑप्शन जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं, देखने जा रहे हैं, वो क्या है आपका, वो है लाइन।
ठीक है। सबसे पहला ऑप्शन क्या है, लाइन। यहाँ पे क्लिक कर लीजिए, आपको दो तरह की लाइन दिखाई देंगे, लाइन चेन और एक क्या होता है लाइन टेंजेंट। तो सबसे पहला ऑप्शन आपका है लाइन, ठीक है। लाइन पे क्लिक कीजिए और ये क्या है, कंटिन्यूस लाइन आप क्रिएट कर सकते हो। इसके लिए स्टार्ट पॉइंट और एंड पॉइंट, स्टार्ट पॉइंट और एंड पॉइंट मतलब कंटिन्यूस ये आपका लाइन क्रिएट होगा, आप देख सकते हो। बस आपको क्लिक करते जाना है। ये मैंने क्लिक कर लिया और आपको स्केच से बाहर अगर निकलने हैं, जैसे कि आपने ये प्रोफाइल बनाने थे, आप कंप्लीट कर चुके हो, बाहर निकलने हैं, तो कुछ नहीं, आपको एस्केप प्रेस कर देना है। जैसे एस्केप प्रेस करोगे तो आप स्केच से बाहर, एक बार और क्लिक कर दो, ये डिसलेक्ट हो जाएगा लाइन आपका, ठीक है। सॉरी, एस्केप कर लीजिए, आप देख सकते हैं आपके स्केच बन चुके हैं। अब यहाँ पे सीट को हम जूम इन जूम आउट कैसे करते हैं, स्क्रॉल से करते हैं। स्क्रॉल को अप एंड डाउन करेंगे तो जूम इन जूम आउट होगा आपका, ठीक है। चलिए, तो एक चीज़ यहाँ पे देख रहे हो आप, स्केच जो आपने बनाया है लाइन के थ्रू, यहाँ पे बहुत सारे डायमेंशन साथ में शो कर रहे हैं ना, ये देख सकते हो बहुत सारे डायमेंशन, कंस्टेंट, सब कुछ यहाँ पे ज्योमेट्रिकल कंस्टेंट, डायमेंशन सारे कुछ शो हो रहे हैं। आप चाहते हो कि ये शो ना हो या इससे डिस्टर्बेंस हो रही है आपको, तो आप शो ना हो तो इसके लिए क्या करनी है आपको, कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा आपको, स्केचर डिस्प्ले फिल्टर्स। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा कंस्टेंट डिस्प्ले, डायमेंशन भी है और कंस्टेंट ज्योमेट्रिकल का भी है, तो यहाँ से अनटिक कर दीजिए आप। आप देख सकते हो ये हाइड हो चुका है, ये अगर नहीं देखना चाहते हो, बट ये रहता है तो सही रहता है, ताकि आपको डायमेंशन चेंज करनी हो तो आप चेंज कर सकते हो। जब थ्री डी सीट में जाओगे तो ये दिखाई नहीं देगी वहाँ पे, है ना। चलिए, तो मैंने ये स्केच बना लिया है ना। अब देख सकते हो, अभी हम बेसिक चीज़ें देखते हैं ना। अभी इस टूल्स को रहने दो, लाइन टेंजेंट जब यूज़ पड़ेगी तो बाद में देखेंगे। अगला टूल्स देख लो, रेक्टेंगल, बहुत सिंपल है, जिन्होंने ऑटो cad या दूसरा सॉफ्टवेयर कर रखा है, ये कुछ खास नहीं है, आप सिंपली आप कर सकते हो। रेक्टेंगल में जाओगे, क्या बोल रही है, first corner second corner define करने पड़ते हैं। इसमें देख लीजिए और टाइप मिलेंगे आपको, है ना, स्लैंटेड रेक्टेंगल, ठीक है, जैसे कि आपको थ्री पॉइंट रेक्टेंगल आप इसे बोल सकते हैं, ठीक है। एक second, first second and third, sorry first second and third point rectangle. अगला क्या है आपका, सेंटर रेक्टेंगल, मतलब सेंटर पॉइंट से अगर देखा जाए तो सिमेट्रिकली आपके रेक्टेंगल क्रिएट होते हैं। सिंपल है, इसमें कुछ बड़ी चीज़ नहीं है। पैरेललोग्राम, पैरेललोग्राम आप क्रिएट कर सकते हो, मतलब क्या होता है रेक्टेंगल में क्या होता है, ये बिटवीन एंगल 90 डिग्री होती है, बट इसमें क्या होती है कि एंगल 90 डिग्री और लेस देन 90 डिग्री हो सकती है, नहीं, मतलब एंगल चेंज कर सकती है, ठीक है। चलिए, ज़्यादातर आपको ज़रूरत पड़ती है किस चीज़ की, यहाँ पे कॉर्नर रेक्टेंगल और सेंटर रेक्टेंगल की, ठीक है। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन आपके पास आता है, वो क्या है, सर्कल। सबसे पहले सर्कल देख लें यहाँ पे क्या है, सेंटर एंड पॉइंट, मतलब सर्कल जब बनाओगे तो सेंटर पॉइंट डिफाइन करनी है आपको और फिर सर्कल डिफाइन करनी है। उसी तरह कॉन्सेंट्रिक, इसी साइज का बहुत सारे सर्कल चाहिए, एक सर्कल की रेफरेंस से तो क्लिक कीजिए इस पर और ऐसे देखो बहुत सारे सर्कल क्लिक करते जाओ, आपको सर्कल मिलते जाएंगे। कमांड से बाहर आना है आपको, एस्केप कर लीजिए आप, ठीक है। चलिए थ्री पॉइंट सर्कल है, तीन रेफरेंस चाहिए आपको, वन टू थ्री, ठीक है। With the help of three references मतलब यहाँ पे सर्कल बनाया जा सकता है, ठीक है। फर्स्ट सेकेंड थर्ड, तीन पॉइंट आपको डिफाइन करनी है। अगर आपके पास ऑलरेडी पहले से पॉइंट है तो आप वो भी पॉइंट ले सकते हो, ठीक है। चलिए यहाँ पे थ्री टेंजेंट है, तीन टेंजेंट चाहिए होती है ना, तीन लाइन सर्कल आर कुछ भी ले लो कि तीन स्केच को ये टच कर सके, one two and three tangentially touch करते हुए एक सर्कल आपका बन जाएगा। इसमें वैल्यूज आप नहीं डाल सकते हो, है ना, वो ऑटोमेटिकली वो ले लेता है वो, ठीक है। नेक्स्ट है आपका arc, three point arc, first second third, इस तरह आर्क आप बना सकते हो। Centre and end, centre start and end, centre start और एंड टाइप था, ठीक है ना। थ्री टेंजेंट, वही तीन पॉइंट, फर्स्ट सेकेंड थर्ड, तीन पॉइंट के थ्रू। तो ये बेसिक चीज़ें हैं, ये करोगे तो आप खुद कर सकते हो। कॉन्सेंट्रिक, एक आर्क बनाया, ऐसा ही आर्क आपको अंदर बाहर नंबर ऑफ आर्क चाहिए आपको, फर्स्ट सेकेंड थर्ड, बस आपको स्टार्ट पॉइंट और एंड पॉइंट सब में डिफाइन करने होंगे। कमांड से बाहर निकलनी है, एस्केप प्रेस कर दीजिए। नेक्स्ट हम देखते हैं क्या, इलिप्स, एक्सिस एंड एलिप्स। यहाँ पे क्या आपको देखो, एलिप्स मोस्टली ड्रॉ करने के लिए क्या डिफाइन करनी पड़ती है आपको, semi major axis and semi minor axis, but type होते हैं इसमें, ठीक है। वो देख सकते हो, ये एक्सिस बोल रहा है, ये एक्सिस और ये दूसरी वैल्यूज जो है ना, ये रेडियस है या डायमीटर बोल लो इसे, ये डिफाइन करनी है आपको। सेंटर एंड एक्सिस इलिप्स, ये सेंटर पॉइंट से ये कह सकते हो डायमीटर वन और ये डायमीटर टू, ठीक है। ये इलिप्स है, एक ही तरह का शेप आपको बनेगा, ओल शेप में बनेगा, आप बना सकते हो यहाँ से, ठीक है। स्प्लाइन, इरेगुलर शेप बनाने के लिए हम स्प्लाइन का यूज़ करते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे पॉइंट्स आपको डिफाइन करनी है ना, जैसे जहाँ जहाँ क्लिक करते जा रहा हूँ ये सारे पॉइंट्स डिफाइन करने हैं, ठीक है। चलिए अब देखो ये सारे टूल्स तो बहुत इजी हैं, है ना, ये तो बाई क्लिकिंग आप करते हो। अब मेन मैटर की बात ये है कि अगर हमने कोई स्केचेज बनाया है, एक सर्कल बनाया हमने, इसकी वैल्यूज डालनी है मुझे, है ना। अब इसकी वैल्यूज कितनी है, थ्री वन एट, तीन सौ अट्ठारह, ठीक है ना। चलो इसकी वैल्यूज अगर थ्री ट्वेंटी करनी है मुझे, थ्री फिफ्टी करनी है, तो कैसे करोगे? एक तो पता है आपको, डबल क्लिक करोगे इसके ऊपर, ठीक है।
और वैल्यू चेंज कर सकते हो यहाँ से, देख सकते हो। लेकिन आपको पता होगी ये वीक डायमेंशन है, आपको क्या चाहिए, स्ट्रॉन्ग डायमेंशन। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपके पास अवेलेबल है यहाँ पे नॉर्मल ऑप्शन, डायमेंशन ऑप्शन होंगे, देख सकते हो। यहाँ पे जाना है आपको और यहाँ से लीजिए अब वैल्यूज और स्क्रॉल प्रेस कर दीजिए। एक सेकेंड, डायमेंशन पे जाइए, सर्कल क्लिक कीजिए और स्क्रॉल प्रेस कर दीजिए। स्क्रॉल काम नहीं कर रहा है, ठीक है, एक सेकेंड, ठीक है। इसकी वैल्यू 350 करनी थी, 350 कर लीजिए आप, वैल्यू चेंज होगी। ऐसे मुझे एक रेक्टेंगल बनानी है ना, कॉर्नर रेक्टेंगल। अब इसकी वैल्यू मुझे चेंज करनी है तो डायमेंशन पे जाओ, है ना, और ठीक है, स्क्रॉल काम नहीं कर, आपको स्क्रॉल प्रेस करने पड़ते हैं तब जाके वैल्यू दिखाई देगा। ये मुझे 200 चाहिए, 200 प्रेस कर लीजिए और इसकी वैल्यू चाहिए, देख सकते हो कलर आप देख सकते हो यहाँ पे, है ना। मेरा स्क्रॉल प्रॉब्लम हो गया था इसीलिए वो क्लिक नहीं हो पा रही थी यहाँ पे। यहाँ पे कितना 200 दिखा रहा है, ये क्या 150, कलर देख सकते हो, ये स्ट्रॉन्ग डायमेंशन, ये वीक डायमेंशन। सब उसी तरह इस लाइन पे जाएंगे, क्लिक करके बगल में क्लिक करना पड़ता है। देखो अभी फिर स्क्रॉल प्रॉब्लम हो रही है, डायमेंशन, ये लाइन, और यहाँ पे क्लिक कीजिए, है ना। अब इसको 120 चाहिए, 120 सॉरी 120 एंटर कर लीजिए, वैल्यू चेंज हो रहा है। तो इस तरह कोई भी प्रोफाइल आप बना रहे हो तो उसकी वैल्यू कैसे वैल्यू दे, देनी है, डायमेंशन कैसे देनी है। जैसे एक लाइन आपने बनाया, ये लाइन आपने बनाया, सॉरी ये लाइन आपने बनाया, इसको कर दो एस्केप। अब क्या चाहिए, इसकी वैल्यूज आपको डिफाइन करनी है। ये एक्स्ट्रा लाइन बन चुकी थी मेरी, ठीक है। अब क्या कर रहा हूँ मैं, इस लाइन को डिलीट कर दूँ मैं, सेलेक्ट करके डिलीट कर दिया मैं। और इसकी वैल्यूज डिफाइन करनी है आपको। अभी कितना 823 समथिंग है, डायमेंशन पे जाने हैं आपको, यहाँ पे क्लिक कीजिए और स्क्रॉल पे प्रेस कर दीजिए, ठीक है। यहाँ पे 1000 चाहिए, तो इस तरह वैल्यू चेंज कर सकते हो। तो गाइज I think आपको ये समझ में आ गया होगा Basic tools, ठीक है, कैसे यूज़ करते हैं और स्केच में कैसे हम मूव करते हैं जाते हैं। So okay guys, thank you so much.